हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक तो फ्रेंड्स लास लेक्चर में हमने देखा था सीस्टार का डाइजेस्ट्री सिस्टीम और आज हम देखने जा रहे हैं इसका डाइजेशन किस टाइप का होता है तो चले स्टार्ट करते हैं यह जो सीस्टार होते हैं इनमें दो टाइप के डाजेशन पाया जाते हैं इंट्रसेलोला डाजेशन और एक्स्ट्रसेलोला डाजेशन इंट्रसेलोला डाजेशन में जो सेल के अंदर होता है और extracellular digestion का मतलब होता है सेल के बाहर होने वाला digestion तो यह कैसे होता है इसका जो digestion होता है वो स्टार्ट होता है उसकी feeding mechanism के साथ जब यह feeding कर रहा होता है तब यह क्या करता है अपने food को partial digest कर लेता है outside the body अपने stomach और pyloric जो digestive enzyme secret होते वो क्या करता है अपने प्रेक के ऊपर पवर करतें जब ये प्रेक के ऊपर इंजायम्वी को प्रेकक में लाता है जब अपना digestive enzyme प्रे के उपर पोर कर देता है तो प्रे के जो body parts होते है उसका conversion हो जाता है protein का pepton में, star का maltose में, fat का fatty acid and glycerol में और क्या हो जाता है उसका partial digestion हो जाता है outside of the body then वो क्या कर देता है अपने stomach से उसको wrap कर लेता है and with the help of retracted muscle वो अपने stomach को withdraw करता है inside the body जो remaining digestion होता है जब पहले से यो partial digestive food अपने body में लेता है, stomach में लेता है जो बाकी का कुछ बच्चा हुआ digestion है वो उसके stomach में और pyloric seca में होता है because pyloric seca क्या करते है, digestive enzyme secret करते हैं हम digestive gland भी कहते हैं और उसका जो पूरा digestion जो बाकी का बच्चा हुआ था हुआ पूरा stomach में और pyloric seca में हो जाता है उसकी जो digestive system होती है, वहाँ पर two types के cell पाया जाते है that is amoeboid type cells, amoebocides and phagocides cell यह क्या करते हैं, जब digestion पूरा हो जाता है तो digestive food को digestive track की वॉल में absorb कर देते हैं और absorb करने के बाद यह पास कर देते हैं, इसको cellomic fluid of perivisceral cavity लें क्या हो जाता है, जब यह perivisceral cavity में आ जाता है cellomic fluid में आ जाता है, तब इसको all body part को क्या किया जाता है distribute किया जाता है, digested food और जो undigested matter था, वह क्या होता है, mouth से eject out होता है because इसका anus होता है, very small होता है, intestine भी very small होता है और उसमें भी बहुत थोड़ा absorption हो जाता है तो very few undigested waste होता है, उसे anus से ओ, eject out कर देते हैं तो friends, ए था C-star का digestion अगर यह वीडियो आपको पसंत आई हो, तो please मेरे चैनल को like कीजे, share कीजे, comment कीजे और साथ में सब्सक्राइब कीजी झाल को जाता है